IQ level बढ़ाने के लिए सोने से पहले का आधा गंटा बहुत जरूरी होता है। आप लाइफ में किसको किसको I love you बोले हैं कभी भूले हैं। नहीं। कौन कौन आपको मारा है या कुछ उल्टा जिदा बोला है नहीं बोलते हैं। प्यार महबत आपको होई जाता है। यह उमर की गलती है। IQ level क्या होता है देखें IQ level क्या होता है अच्छा question है। आप बस बस इसका जवाब दे लें देज़ें फिर पूछें IQ level क्या होता है। brain का सबसे महत्पूर्ण हिस्सा जो होता है सेरी ब्रम होता है। सेरी ब्रम ही हमारे memory को control करके रखता है। जिसकी memory अच्छी होती है उसे पढ़ाई लिखाई की चीज़े हर चीज़े याद रहती है। तो इसको नापने का भी कोई नाकोई एक यूनिट होना च़ये ना जैसे हम आपको गयंहूँ देंगे तो तुरत्ति उसको कीलो में नापरिएगा। चावल देंगे तो कीलो में ना पिएगा, कपड़ा देंगे तो मीटर में ना पिएगा, गैस देंगे तो भल्यूम में ना पिएगा, एमेल में ना पिएगा, लीटर में पानी ना पिएगा, उसी तरह से हम कितना देर याद रखते हैं, इसको काटेक्स में नापते हैं, जिस इसका काटेक्स कम है, यानि IQ लेबल इसका कम है, समझ भी आगया की नहीं आगया, किसी को दिख कर, अब हम आपको एक्जामपल देते हैं, आपकी लाइफ में बहुत सारे टीचर आये होंगे, कुछ टीचर आपको नोट्स खोल के पढ़ाते हैं, कुनो किताब उतब नहीं है, किताब नहीं है, थि खाटा Бुख वे देना यहा, इसी को समझ बहुते हैं, यहुता इसाब किताब वाला किताब है, दीवाली के समय हिसाब किताब होता है, सब सेलेरी उलरी का, तो कुछ टीचर को देखेगा नहीं, इसी में देखके पढ़ा देंगे, बाबू देखो, नर IQ लेबल कम है लेकिन कुछ लोगों को देखेंगे आप उनको किताब उताब से मतलब नहीं होता है जैसे आप इलाबाद इनुवस्टी कभी जाईए तो देखिए या बड़े टीचर आईएटी वगरे जाएंगे बहुत एदम टीचर आते हैं अराम से कोई नोट सोच कुछ न प्यार महबत आपको होई जाता है यह उमर की गलती है लेकिन सहीं क्या है कि आपके अंदर एक समझदारी रहनी चाहिए कि भाई साब यह उमर की गलती है तो इसे गलती भरी स्विकार कीजिए अपने आपको जीवन साथी बनाने की कोशिज मत करिए बस यह एक समाज के एक इस लेबल के रखिए कि भाई हमारी लाइफ अलग है तुम टंपरोरी आए हो नहीं तो इसमें चल जाओगा लेकिन अगर इप्रेम महबत में पढ़ेंगे तो हाइपो थलेमस एक्टिव होगा पूरा नर्वस सिस्टम को चौँपट कर देगा समझ में आगे कि नहीं IQ क्या होता है अब आप बताएंगे IQ लेबल किसका अच्छा है IQ लेबल कैसे बढ़ाएंगे तो याद रखिए IQ लेबल बढ़ाने के लिए सोने से पहले का आधा गंटा बहुत जरूरी होता है सोने से पहले आदे गंटे दिन बर में जितना काम की है उसको सुबा से आप तक अगर इसको रिवाइज करते रहेंगे गिन के 42 दिन में आपका IQ लेबल तेज हो जाएगा फिर आपका याद हो गया और अगर यही खतम हो जाएगा तो क्या कहिएगा आपका भी IQ लेबल गिर जाएगा सपना कैसे आता है इसे ब्रेन के वज़े से आता है ठके नहीं कभी rest नहीं करता है टॉपिक भूल जाते हैं मतलब आपके दिमाग में दूसरा टॉपिक चलता है आप लाइफ में किसको किसको I love you बोले हैं कभी भूले हैं नहीं कौन को आपको मारा है या कुछ उल्टा जिदा बोला है नहीं भूलते हैं आप कितनी बार किसी चीज को रि पिक्स हो जाएगा हम लोग को क्या है बया दीन रात पढ़ाते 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 आदमी पगला जाता है इसलिए आप कोई नीद में भी पूछेगा खांसर स्वायत तंतरी का तद किसे कहेंगे स्वायत में कुछ नहीं आएगा ये आजाएगा आपका sympathy परा हमारा control रहता है जैसे हमसे कोई पूछेगा कि आप मी अगर पूछेगे कि खांसर जो एक हफ्ता क्लास नहीं लिये थे कहा थे तो हम सोचने लगेंगे ये student है इससे हर बात क्या बताएगा आदमी कि किस डॉक्टर के पास थे कहा गय थे नर्मल बोल देंगे बाभू थरा सा इसलिए चले गए लेकिन अगर ममी पापा पुछेंगे तो हमसे हर चीज बताएगे तो जो चीज हमारे control में नहीं रहता है वो उसे क्या कहते है सॉब conscious mind जैसे कोई हमारा नाम पूछेगा खटाक से बता देगे खांसर सन में आगे कि नहीं एगा औरिजिनल नाम तो आपको पार रिवाईज मार देते हैं तो वो चला जाता है सब conscious mind में फिर आपको याद करने की जरूबात नहीं है सपना कैसे आता है जब आप थक जब आपकी नींद अच्छी नहीं होती है तब नींद प्रॉपर लिया कीजिए नींद में कोई कमी नहीं आनी चाहिए आप जिस द दर्द करने लगेगा जैसे आप दोडेंगे तो दोडेंगे तो आप सांस जादे नहीं ले पाते हैं ऐसे लेते हैं तो बोडी में सांस नहीं पहुच पाता है और हाथ पयर में आपके लेक्टी के सिट जम जाता है जिसलिए दर्द करने लगता है तो जब कभी में मेहनत कर ने लगेंगे या फिर दव हो जाएगा तो brain दरद करने लगता है दूसरा coma क्या होता है brain हमेसा working करते रहता है अगर वो rest में चला गया तो उसी को coma कहते है अब permanently rest में चला गया तो मरी यह जाएंगे बेहोसी में क्या होता है कि brain और spinal cord का संपर्ग टूड़ जाता है brain और spinal cord का संपर्ग टूड़ जाता है तो उसी को क्या कहते है बेहोस हो गया है पानी उनी छिड़केंगे ना तो spinal cord में उसमें संपर्ग जूड़ जाएगा लेकिन brain और spinal cord कामे नहीं कर रहे हैं से तो कोมา में को HALF death के आता है, आधा मरा हुआ विक्ती है कोई जरूरी नहीं कि वापस आए गए मौलता है लेकिन बहुता है तो कोई दिक्कत नहीं पानी फेके मार दे गाए उसको threaten году, बिहार二 का दात लग गया फीट मार दिया है यह क्या करता है ? Motor nerves देखे है यह order लेके आता है order देता है यह किसे brain से order देता है किसको body को body को यह order देता है और sensory nerves क्या होते हैं सब यह order को receive करते हैं सब यह क्या करते हैं सब send यह देखिए जैसे माल लिए यहां कोई मच्छड काट रहा है यहां क्या कर रहा है मच्छड काट रहा है तो सब्सक्रा ब्रेन को कई से पता चलेगा मच्छड काट रहा है या पीछवा मच्छड काट रहा है तो बीना देख ले आप जान जाते हैं मच्छड काट रहा है जैसे पढ़ रहा है अचारक से इसे मारते हैं तो देखने कहते हैं मच्छड है लेकिन आप जान जाते हैं सुझरा मच्छड वे काट रहा है काई नहीं कहते हैं कि साप काट रहा है गया नहीं क्योंकि यह सेंसरी नर्व है यह सेंस करने का काम करता है इसको पता है कि मच्छड काटने का दर्द कैसा होता है तो यह सेंस करेगा जैसे जैसे माली यहां मच्छड काटा न, तुरत मैसेज भेज़ देगा किसको? ब्रेन को, यानि ये body से कहां मैसेज भेज़ता है? ब्रेन को ब्रेन को कहता है body से किसको भेज़ेगा? ब्रेन को, कि देखे तो कौंची चूब रहा है, तो brainwa का जो सेरी ब्रहम है, वो करा तो याद है कि मच्छड चूब रहा है तो brain को पता जो जाएगा मच्छड चूब रहा है, तो brain order देगा किस से? motor nerve से brain किसको order देगा body को? हाथ को कहाएगा मार तो, जैसे इधर से मच्छड काटा, sense करेगा sensory nerves, sense करेगा sensory nerve, तो रहात message बेज़ेगा brain को अब brain काएगा, order देगा हाथ को, मार तो अब देखेंगे तो मर जाएगा, यहाँ मार जाएगा क्योंको दूद तरीके, मच्छडवा को यहाँ फोटो कॉपी हो गया मच्छडवा कहाँ गया, तो आदमी खोचता है, कहाँ गया अब फिर मार देता है, तो रहा काट रहा था हमको यहाँ पर संब्यागे, यही दोनों main होते हैं यह main होते हैं, संब्यागे जैसे, सीधी सी बाद, माल लिए आपको कोई पीछे से ऐसे मार दिया, ऐसे मार दिया तुरत sense organ कहेगा, sorry, sense करेगा sensory क्या करेगा, sense करेगा, कोई मारा है तो brain पीछे देखेगा, करेगा, तुम है इधार आओ, इधार आओ संब्यागे, और वही पता चला कोई जान पहचान कर नहीं है तुरते brain order देगा, किससे motor nerve से जोज़र हम जानते भी नहीं, एक तमाचा दो देंगे उसको काई मारा रहे है, संब्या आगे की नहीं आगे किसी को दिकत, तो body से brain में sense कराता है sense organ, और order देता है, motor nerve फालीज मारना सुनें, किसी को फालीज मार दिया सुर्ण वहाँ का sensory nerve से खतम हो जाता है, sense से नहीं रह जाता है तो एंगल लेके घुमता है, कंची होगे लो, बाबा के फालीज मार दे लो मतलब उहाँ का sensory nerves काम करना छोड़ दिया है sensory nerves काम करना छोड़ दिया है, बुढ़ोती में ही बहुत होता है यहाँ पर कहीं माल लीजे, नाखून है, आप नेलकटर से काट रहा है कहीं जादे बकोट लिया हचाक से, तो यहाँ का sensory nerve काएगा रे बकलोलवा, जादे काट दिया यहाँ पर, तो यह order देगा, नेलकटर हटा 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 कभी देखें का इसे छूरा घोपते जा रहा है, घोपते जा रहा है नहीं जैसे घोपेंगे, तो sensory sense करने के लिए भेज देगा थेख बकलोलवा, अपने को घोप रहा है, तो ओर्डर देगा, अपने को नहीं ना घोपपा जाता है दुसरे को घूप दो, सहलवन गया? केसी को दिकते, ये क्या करता है? brain to body brain to body, motor nerves brain to body, motor nerves sense करےगा, sensory खिसको भेजेगा? brain को, सहलवन गया? कि नहीं है? अब किram इसलिए नाम है इसका गड़बड़ी आ जाए, इसमें गड़बड़ी आ जाए, या इसमें गड़बड़ी आ जाए, तो भगवान ये को safety के लिए दिया है, ये दोनों का काम कर देता है, इसलिए नाम है इसका mixed naps, ब्रेन हैम्रेज होता है, ब्रेन में बहुत छोटी छोटी नसे होती है, बहुत पतली पतली नसे, वो नसे फट जाती है, उसी को क्या कहता है, हैम्रेज कहता है, हैम्रेज का मतलब होता है, एक चीज का दूसरे चीज में आके touch हो जाना, तो नसे बहुत पतली होती है, फूल के दूसरे में टच होती है जिससे रगण के कारण फट जाती है तुसरे को करता है ब्रेन हैमरे और व्यक्ति की मौत हो जाती है ब्रेन में कैंसर होई नहीं पाता है ट्यूमर होता है और व्यक्ति की मौत हो जाती है